Astro Raghav channel में आप सभी का स्वागत है। कालसर्प दोष क्या है, कालसर्प दोष के लक्षण क्या होते हैं, कालसर्प दोष का निवारण और उसका उपाय के बारे में आज हम अपने चैनल के माध्यम से जानकारी देंगे, क्योंकि इसके बारे में बहुत लोगों को भ्रम रहता है कि कालसर्प दोष अगर हो गया है तो ऐसे होगा वैसे होगा। बहुत तरह तरह की भ्रांतियां रहती हैं। व्यक्ति के जन्म में क्या होता है कि राहु और केतु की स्थिति जब आमने सामने आ जाती है और राहु केतु एक ही तरफ हो जाते हैं जब, और दूसरी ओर कोई ग्रह ना हो, मतलब ऐसे होता है कि राहु केतु आमने सामने हो जाते हैं और सारे ग्रह एक तरफ हो जाते हैं, तब ये कालसर्प योग बन जाता है और इसी को कालसर्प योग कहा जाता है। कालसर्प योग के लक्षण क्या हैं? बालकाल में किसी प्रकार की बाधा उत्पन्न होती है, बच्चे को बीमारी लग जाती है, अतः जो है थोड़ा बड़ा होता है, पढ़ाई लिखाई में उसके जो है रुकावटें आती हैं, चोट लगती हैं, बीमारी बन जाती है। विद्या अध्ययन में तो रुकावट आती आती है, कई पढ़ाई छूट भी जाती है, पढ़ाई में मन नहीं लगता है। माँ बाप बहुत कोशिश करते हैं पर बच्चा जो है पढ़ नहीं पाता। अगर वो ज़बरदस्ती पढ़ाई हम कराते हैं, पढ़ता भी है तो जितना उसको लाभ मिलना चाहिए उतना लाभ नहीं मिलता है। अगर किसी तरह से पढ़ाई हो गई, वैवाहिक जीवन में उसके तनाव रहता है, विवाह के बाद में तलाक की स्थिति आ जाती है, व्यक्ति का मन इधर उधर जो है भटकता रहता है। कभी जो है भला किया हो, जिस लोगों का भला करते हैं तो उन लोगों से उनको जो है धोखा मिलता है। घर पर कोई ना कोई सदस्य बीमार रहता है और साथ ही बीमारी का पता नहीं चल पाता है। जब वो डॉक्टर के पास जाते हैं तब क्या होता है कि डॉक्टर के पास जब जाएंगे तब क्या होगा कि डॉक्टर उनको कोई भी बीमारी नहीं बताएगा। कालसर्प दोष के कारण जो भी बीमारी होगी वो कोई मशीन में नहीं आएगी। संतान प्राप्ति में कठिनाई आती है, कोई ना कोई समस्या बनी रहती है, कोई रोजी रोजगार इसकी दिक्कत आती है, परेशानी आती है, उससे कोई तरक्की नहीं हो पाती। घर में कलह का होना, घर में मन नहीं लगना, घर परिवार में मांगलिक कार्यों के दौरान बाधा उत्पन्न होना। जैसे आपने कोई शुभ कार्य शुरू किया, उसी टाइम कोई ना कोई ऐसा विघ्न पड़ जाएगा, आपका मन अशांत हो जाएगा। यदि परिवार में किसी का गर्भपात या काल मृत्यु हुई है तो ये भी जो है काल सर्प के दोष के लक्षण बन सकते हैं। घर में किसी सदस्य के ऊपर प्रेत बाधा का प्रकोप रहना, पूरे दिन दिमाग में चिड़चिड़ापन रहना, जातकों को प्राय स्वप्न में सांप दिखाई देना, गुप्त शत्रुओं का होना, कार्य में बाधा लगातार किसी न किसी प्रकार से इस प्रकार से आभास होता है तरह तरह। राहु की जब अंतर्दशा दशा आती है, शनि की दशा चलती है, मानसिक तनाव बना रहता है, लगातार कोई ना कोई ऐसा पीछा कर रहा है, ऐसा आभास होता है। जब शाम को जाते हैं, चलते हैं तो ऐसे लगता है कि हमारे पीछे कोई आ रहा है और स्वप्न अधिक आना। इसके निवारण क्या है? जब इस प्रकार से रुकावट आ रही है, इसका निवारण जो है रुद्राभिषेक करना चाहिए। शिव जी की भक्ति करके हम अपने काल सर्प दोष को शांत कर सकते हैं। उज्जैन भी जा सकते हैं हम, त्र्यंबकेश्वर में जा कर के इस दोष से मुक्ति का सबसे अच्छा स्थान बताया गया है, वहाँ पर जा कर के शांति करा सकते हैं। और नहीं तो आप जो है अपने घर पर जहाँ पर आप रहते हैं वहाँ कोई मंदिर हो, वहाँ जा कर के शांति करा सकते हैं। नहीं तो ऑनलाइन हमारे से भी आप जो है इसका संकल्प दिला करके इसका जो है शांति करवा सकते हैं। क्योंकि इसको जो है पालना नहीं चाहिए, पालने का मतलब है इसको रखना नहीं चाहिए, इसका उपाय कर लेना चाहिए। क्योंकि इसमें जो भी पूजा पाठ होती है शिव जी की होती है। साधारण उपाय बता देते हैं जो आप घर पे भी थोड़ा कर सकते हैं। श्रीमद् भागवत और हरिवंश पुराण की कथा करें, पाठ करें या अपने घर पे करवाएं। दुर्गा पाठ या दुर्गा चालीसा पढ़ें, समय समय पर तीर्थों में जाएं, गणेश जी को दूर्वा चढ़ाएं, गणेश जी की आराधना करें। श्री महामृत्युंजय का जाप करने से राहु केतु का असर खत्म हो जाएगा। पितृ शांति का उपाय करें। ये जो है साधारण उपाय हैं, ये आप कर सकते हैं। या जो है कुछ वास्तु के नियम है, जैसे घर में फिटकिरी रख सकते हैं, समुद्री नमक, देसी गाय का घी, गौमूत्र मिला करके रोज़ जो है घर में पोछा लगाएं, गूगल की धूप दिया करें। जितना हो सके घर में टॉयलेट और बाथरूम को साफ रखें, मोर पंख को तकिए के नीचे रख करके सोएं। घर में बड़ों का आशीर्वाद लें और किसी का दिल ना दुखाएं और किसी का अपमान ना करें। पूजा पाठ में नित्य कर्म के उपाय क्या होते हैं उसका भी हम थोड़ी जानकारी आपको दे देते हैं। कालसर्प दोष सर्वोत्तम उपाय जो होता है सावन के महीने में आप अगर उसका पाठ कराते हैं तो वो जो है सबसे अच्छा होता है। शिव जी का रुद्राभिषेक अपने नाम गोत्र से कराएं, चाहे ऑनलाइन कराएं, ऑफलाइन कराएं, जैसे भी कराएं। जिनकी कुंडली में कालसर्प दोष है उसे सावन के महीने में रुद्राभिषेक अवश्य करना चाहिए। शिवलिंग पर मिश्री दूध अर्पित करना चाहिए। साथ ही शिव तांडव स्तोत्र का प्रतिदिन पाठ करना श्रेष्ठ रहता है। माँ मनसा धाम में जा कर के कालसर्प दोष में किसी वरदान से कम नहीं है। वहाँ जा कर के माता के दरबार में, माँ के इस दरबार में जो की गई कालसर्प दोष निवारण की पूजा कभी खाली नहीं जाती है। अपने घर के पूजा स्थान में भगवान श्री कृष्ण जी की मोर पंख वाली मूर्ति का प्रतिदिन पूजन करें, इससे आपका कालसर्प दोष समाप्त होगा। ये दोष जहाँ व्यक्ति को परेशान करता है वहीं कई लोगों को राजा बना देता है। तो इस प्रकार से अगर आपको किसी प्रकार का दोष है, कालसर्प दोष है, तो सबसे पहले आप अपनी कुंडली हमारे को भेज सकते हैं। कुंडली नहीं भेजना है, जन्म तारीख, महीना, सन और अपना नाम, जन्म स्थान और जन्म समय अगर लिखेंगे, हमारे को भेजेंगे तो हम आपको कुंडली देख करके बता देंगे कि आपकी कुंडली में कौन सा कालसर्प दोष है और उसको करने से कैसे इसका जो है निवारण हो सकेगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों को आप बहुत बहुत धन्यवाद। अगर हमारी दी हुई जानकारी आपको अच्छी लगती है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।